Bharatiya Janata Party uh, MP from Raipur. Mr. Soni is joining us uh, at this uh, moment. Sir, thank you uh, so much for speaking to us. I want to start by asking you, अभी आप Bhupesh Baghel साहब को सुन रहे थे, मुख्यमंत्री जी को, उन्होंने कहा, उन्होंने साफ साफ सवाल उठाया कि ये टाइमिंग है Enforcement Directorate की, हमारे प्लेनरी सेशन से पहले जो किया गया है, ये दर्शाती है कि आप लोग इन्फोर्समेंट एजेंसीज का इस्तेमाल करते हैं आपकी ऑपोजिशन पार्टीज को दबाने के लिए।
ये अनैतिक रूप से धन एकत्र करने वाले लोग इसी प्रकार का आरोप लगाते हैं। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने लाल किले से भी कहा और अनेक बार अपने संबोधन में भी इस बात को कहा कि लोग राजनीति में काम करने वाले लोग हों चाहे अफसर हों, ईमानदारी से देश की सेवा करें, लेकिन जो लोग धन एकत्र करने के लिए राजनीति में आते हैं या राजनीति को इंडस्ट्री बना लिया है, उद्योग बना लिया, व्यापार बना लिया, ऐसे लोगों को ऊपर में कार्रवाई स्वाभाविक है और, और होते रहेगी ये।
सर, लेकिन सवाल फिर ये उठता है कि अगर ऐसी कार्रवाई हो रही है तो रमन सिंह साहब के पास, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं छत्तीसगढ़ के, उनके ऊपर भी आरोप लगे थे, उनके ऊपर भी माइनिंग के केसेस में बड़े सारे उनके ऊपर केस रजिस्टर हुए थे, उनके ऊपर तो कोई इन्वेस्टिगेशन होती नहीं है। कांग्रेस सीधा सीधा कह रही है, Bhupesh Baghel कह रहे हैं रमन सिंह को क्यों नहीं चिटफंड स्कैम में आप लोग आ, उनको प्रोब करते?
पहले तो कम से कम Bhupesh Baghel जी उनका, उनका जो कांग्रेस के अनन्य नेता है वो पहले खुद ईमानदार हो जाए और फिर उसके बाद में दूसरे के ऊपर में उंगली उठाए। इन चार सालों के अंदर में बच्चा बच्चा जानता है छत्तीसगढ़ का कि ऐसी कोई योजना नहीं है जिसमें भ्रष्टाचार ना हुआ हो। वहां पे रेत माफिया, भू माफिया, कोल माफिया, शराब माफिया, आपके चरस माफिया, गांजा माफिया, ये सारे लोग जो है एक्टिव हैं। और मैं तो इस बात को कहता हूं कि अपराधियों को लग रहा है मेरी सरकार है, ये छत्तीसगढ़ के लिए बहुत दुर्भाग्यजनक है, यह हमारे लिए चिंता की बात है और हम इस बात से दुखी भी हैं कि अपराधी बेखौफ होकर जो है लगातार अपराध कर रहे हैं और लूट का एक मतलब प्रदेश बना दिया इन लोगों ने।
सर, 2014 से लेकर अब तक जो Enforcement Directorate है उसने करीब 600 से ऊपर केसेस रजिस्टर किए हैं जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके खिलाफ, उसमें से 570 जो हैं वो ऑपोजिशन लीडर्स के हैं। तो क्यों ना ये मान लिया जाए कि बेजा इस्तेमाल हो रहा है सिर्फ ऑपोजिशन पार्टीज के खिलाफ?
देखिए, हमारे नेताओं के ऊपर भी ईडी ने जो है सवाल उठाए थे और जांच की थी और बयान लिया था, वो निर्दोष रूप से सामने आ गए। तो डरने की क्या जरूरत है? अगर आप निर्दोष हो और आपने अनैतिक धन एकत्र नहीं किया है तो उसके लिए बहुत सारे रास्ते हैं। वहाँ पे ईडी के कोर्ट में जाइए, सुप्रीम कोर्ट में जाइए, हाई कोर्ट में जाइए, जहाँ जाना है वहाँ पे जाइए। कोई जबरदस्ती इस देश के अंदर में किसी को जेल में नहीं डाल सकता।
क्योंकि आपने कहा कि BJP नेताओं के खिलाफ भी बड़े सारे केसेस हुए थे, कुछ आपको मैं थोड़ी याददाश्त आपकी ताज़ा करा देता हूं। बीएस येदियुरप्पा साहब जो हैं उनके खिलाफ बड़े सारे केसेस थे, सीबीआई उस पर केस कर रही थी, अभी तक उसमें कुछ नहीं हुआ है। रेड्डी ब्रदर्स जो हैं बिलारी वाले, उनके खिलाफ सीबीआई ने केस क्लोज कर दिया है। हिमंता बिस्वा शर्मा का मैं फिर से दोहरा रहा हूं, ये हिमंता बिस्वा शर्मा के खिलाफ जब वो BJP में आ गए तो उनके खिलाफ कार्रवाई रुक गई। शिवराज सिंह चौहान को सीबीआई ने क्लीन चिट दे दी व्यापम केस में। रमेश पोखरियाल के खिलाफ कोई प्रोब नहीं हुआ है। नारायण राणे BJP में आए तो उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के जो केसेस है वो रोक दिए गए। शुभेंदु अधिकारी नारदा केस में अक्यूज थे, BJP में आए तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही। तो कैसे ना मान लिया जाए कि सिर्फ ऑपोजिशन के खिलाफ तो बड़ी तत्परता दिखाती है इस सीबी और ईडीआई, ईडी और सीबीआई, लेकिन BJP के जब नेता होते हैं तो इसीलिए बार बार कांग्रेस कहती है व्हाइट वॉश, वॉशिंग मशीन का काम हो रहा है, BJP में आइए सारे केस छुड़वाइए।
न, नहीं नहीं, ये ये भ्रम फैलाने वाली बात मानता हूँ। ये जांच एजेंसियां जो है ये निष्पक्ष रूप से काम करती है, ये सरकारों पे आश्रित नहीं है। और अब तो जितना निष्पक्षता के साथ में जांच एजेंसी काम कर रही है ये पहले नहीं था। और पहले सीबीआई को हम लोग भी आरोप लगाते थे कि ये पिंजरे का पंछी है करके, और इसका और उस समय प्रताड़ित होते थे, भारतीय जनता पार्टी के लोग भी होते थे, बहुत सारी पार्टियों के लोग होते थे। लेकिन अभी ऐसा नहीं है और ऐसे अनेक कानून के रास्ते खुले हुए हैं जहां पर कोई भी व्यक्ति जा सकता है। अगर वो निर्दोष है तो जाते क्यों नहीं है?
Okay, thank you so much for uh, joining us uh, on the broadcast, uh, sir.